जय हिंद दोस्तों, आप लोग लाख रुपया खर्चा करके अपनी दीवारों को चमकाने के लिए, घर को चमकाने के लिए wall putty करने की सोच रहा है। दोस्तों, क्या आपको पता है कि आपका wall putty लाखों रुपया पेंट में जो आपने खर्चा किया और वो पेंट wall putty putty करने के बाद पूरा पेंट पापड़ी की तरह निखर जाएगा। एक इस कमेंट को पढ़िए दोस्तों, हमारी एक दोस्त ने कमेंट किया है कि wall putty बिल्कुल भी बेकार चीज है, जरा सी भी wall डेपनेस या फिर सीपेज या फिर नोना अगर wall में पकड़ लेगा तो चाहे आप लोग लाखों रुपया का wall putty अप्लाई कर लो, आपका wall putty पापड़ी बन के निखर जाएगा, उखड़ जाएगा। दोस्तों, ये जो कमेंट है, जो हमारे दोस्त ने ये कमेंट किया है, उसका दोस्तों ये प्रॉब्लम है, इस प्रॉब्लम को फेस किया है, लाखों रुपया खर्चा करने के बाद उसका wall putty पापड़ी बन के झड़ रहा है। फिर उन्होंने दोस्तों मन में सोचा कि भैया इतना रुपया खर्चा कर दिया, अगर हम लोग wall putty नहीं करता तो हमारी जो दीवार है वो पापड़ी बन के नहीं झड़ता। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको पर्सनली कह रहा हूं, wall putty करने के बाद जरा सी भी सीपेज, नोना, डेपनेस दीवारों को अगर अटैक करेगा तो आपका wall putty पापड़ी बन के निखर जाएगा। तो आपको करना क्या है? क्या सभी लोग तो wall putty करता है, उनकी घर में तो पापड़ी बन के नहीं निखरता है, तो हमारे लिए आखिर प्रतिबंध क्यों है कि भैया wall putty करने के बाद दीवारों से पापड़ी बन के निखर जाएगा? ये पाबंदी हमारी पर क्यों है? दोस्तों, मैं आपको क्लियर करके सबसे पहले बता दूं, अगर आप लोग अपनी दीवारों को जरा सी भी wall putty में गड़बड़ी करेंगे तो बिल्कुल आपका दीवार का wall putty जो है पापड़ी बन के निखर जाएगा। तो आपका सही प्रोसेस क्या है, एक सही स्टेप अगर आप लोग फॉलो करके wall putty अप्लाई करेंगे तो वन हंड्रेड वन परसेंट आपका wall putty बिल्कुल भी पापड़ी की तरह निखरेगा नहीं। तो हमें वो प्रोसेस क्या है दोस्तों, wall putty दो तरह से किया जाता है। हालांकि wall putty हमें तीन तरह का मिलेगा, एक होता है नॉर्मल wall putty, एक होता है एक्रेलिक wall putty और एक होता है वाटरप्रूफिंग wall putty. तो दोस्त, अगर आपको लगे कि हमारी दीवारों पर नोना या फिर डेपनेस या सीपेज आने का चांसेस है, क्योंकि बाहर से बारिश का झपटा हो रहा है या फिर पीछे में तालाब है, बाथरूम का सटा हुआ wall है या फिर कुछ भी जो चीज़ पानी की पहुंच में है वो दीवारों को खोखला कर सकता है, इसलिए इस दीवार को हमें wall putty करना है तो किस तरह से करेंगे। तो सबसे पहले दोस्त, अगर आपका ये विचार है, एक तो आपको वाटर प्रूफिंग wall putty करना ही करना है।
एक अगर आपको डर है मन में कि शायद हमारे घर पर नोना या सीपेज अटैक कर सकता है, तो उस केस में आपको देखना ही नहीं है, वाटर प्रूफिंग wall putty को जरूर अप्लाई करना है। क्योंकि दोस्त एक नॉर्मल wall putty के मुकाबले से wall waterproofing wall putty जो होता है सात गुना उसका वाटर रेजिस्टेंस जो क्षमता होता है वो ज्यादा होता है, सात गुना दोस्तों नॉर्मल wall putty से। तो आप लोग अंदाजा लगा सकता है कि वाटर प्रूफिंग wall putty कितनी काम का चीज है। और सिर्फ वा, वाटर प्रूफिंग wall putty करने से काम बिल्कुल भी नहीं चलने वाला। अगर ज्यादा नोना सीपेज डेपनेस आने का चांसेस है तो सबसे पहले मेरे इन बातों को दोस्तों ध्यान से सुनो, करना क्या है। सबसे पहले जो आपका दीवार है, दीवारों को सबसे पहले आपको दोस्तों डैम प्रूफ कर देना है। एशियन पेंट का जो डैम प्रूफ है या फिर बिरला का जो सीप गार्ड है, ये खास करके वाटर प्रूफिंग के लिए दोस्तों बनाया गया है कि अगर आपकी दीवारों पे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है सीपेज नोना डेपनेस, तो इन सारी चीज को या फिर एशियन पेंट का जो हाइड्रोलॉक भाई साहब, खास करके इन सारे चीजों को कंपनी ने दोस्तों सीलन को बचा सीलन से बचाने के लिए तैयार किया है। या फिर डॉक्टर फिक्सिट का दोस्तों जो सुपर लेटेक्स 302 है या फिर यूआरपी है 301, इसको कोटिंग करना होगा ब्रश से ही पहले ईटा का दीवार पर, फिर प्लास्टर करके फिर ट्रीटमेंट करो। तो आपको क्या करना है, लाइक आपका दीवारों को सीलन आने का चांसेस है, तो आपको मैंने बताया सबसे पहले डैम प्रूफ कर लो। डैम प्रूफ करने के बाद अब आपको करना क्या है, एक कोट आपको प्राइमर करना है। भैया जो भी प्राइमर करो वो प्राइमर आपका वाटर प्रूफिंग या फिर डैम सीट होना जरूरी है। तो पहले हमने कर दिया डैम प्रूफ या फिर सिप गार्ड या फिर हाइड्रोलॉक या फिर जो रेन कोट होता है डॉक्टर फिक्सिट का, कुछ भी आपने अंदर में कर दिया। करने के बाद अब आपको डैम सीट जो प्राइमर होता है वाटर प्रूफिंग wall प्राइमर, उसको करना है। अब उसको हो जाने के बाद फिर आपको करना है वाटर प्रूफिंग putty. अब भैया वाटर प्रूफिंग putty तो आप करेंगे, लेकिन तीन चीज हमेशा ध्यान देना दोस्तों, नहीं तो आपका दीवार चाहे सीपेज नोना डेपनेस आए या ना आए फिर भी पापड़ी बन के निखर जाएगा। तो हमारा स्टेप क्या था, पहले हमने डैम प्रूफ कर दिया, फिर डैम सीट wall प्राइमर एक कोट कर दिया, फिर हम हमें करना है दो कोट का वाटर प्रूफिंग जो wall putty है करने के बाद फिर डैम सीट प्राइमर करना है, करने के बाद पेंट करना है। लेकिन putty करते समय तीन, मैं हर एक वीडियो पर दोस्तों ये चीज़ बताता हूँ, और putty करने से पहले इस तीन स्टेप को आपको फॉलो करना ही है। सबसे पहले जो आपका घर पर दोस्तों जो आएगा पेंटर, उसको कहना कि भैया wall putty आप कर रहा है, ठीक है, तीन चीज़ हमारी मान लो हम आपको कुछ नहीं करेंगे, कहेंगे आपकी मनपसंद आप लोग वा, wall putty करके चले जाना। तीन चीज़, तीन शर्त हमारा ये है कि हमारे घर पर एक से लेकर डेढ़ घंटे के अंदर जितना भी wall putty आप लोग पुताई कर सकते हैं उतना ही मिक्स करना। लाइक एक घंटा की यार जितने जल्दी मिक्स कर सकता है उतना ही मिक्सिंग करो। ऐसा नहीं कि भैया आपने इतना सारा wall putty पेस्ट बना के रख दिया, दो घंटा ढाई घंटा लंच हो जाने के बाद फिर आप उसको फिर बार बार करके लगा रहा है। भैया एक घंटे के बाद वाटर प्रूफिंग हो या फिर नॉर्मल wall putty हो, उसका जो स्ट्रेंथ होता है, पावर होता है, क्षमता होता है दोस्तों, वो धीरे धीरे खत्म होना खत्म हो जाता है। इसलिए जितनी जल्दी हो सके जो हमारा wall putty है, पेस्ट किया हुआ wall putty, उसको पुताई कर दो। पहला। दूसरा नंबर, wall putty का एक चीज और प्रॉब्लम आता है कि भैया थिकनेस, मोटाई कितना रखे। लोग ज्यादातर दोस्तों दीवार को सही गलत करने के चक्कर में wall putty दो लेयर में भैया तीन एम एम तक उसका थिकनेस कर देता है, मोटाई। इसलिए जब भी wall putty आप अपनी दीवारों को अप्लाई करें 1.5 mm यानी कि डेढ़ एम एम से ज्यादा होना ही नहीं चाहिए। अगर ज्यादा मोटाई करेंगे तो वो ज्यादा चांसेस हो जाता है दोस्तों दीवार से पापड़ी बनने का। इसलिए इस चीज को हमेशा याद रखना, जब भी wall putty का काम करें उसका थिकनेस हमेशा ही दोस्तों डेढ़ एम एम से ज्यादा नहीं होना चाहिए। ये दूसरा पॉइंट। और तीसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट मैं पर्सनली दोस्तों आपको यही कहूंगा कि अगर आपको बाहरी दीवारों को खास करके putty करना है ना, तो कभी भी नॉर्मल wall putty मत करो, चाहे आपकी दीवारों पर सीपेज आए या ना आए, बाहरी दीवारों पर हमेशा वाटरप्रूफिंग wall putty करना। कल फिर मिलेंगे दोस्तों एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और दोस्तों वंदे मातरम।